कुछ लोग एनिमे को इसलिए नहीं देखते क्योंकि वो समझते हैं कि वो बहुत समझदार लोग हैं और वो ये सोचते हैं कि जो एनिमे देखता है वो बच्चे होते हैं और वो अगर बच्चे वो देख रहे हैं तो ठीक है, अगर बच्चे के अलावा कोई बड़ा देख रहा है तो वो बेवकूफ़ है। एक्चुअल में दिक्कत पता है क्या है, इन लोगों को आर्ट नहीं पता आर्ट क्या होता है, ये इन्हें आर्ट ना समझ नहीं आता, क्योंकि आर्ट समझने के लिए पहले तो दिमाग चाहिए होता है, इनको कंटेंट नहीं पता होता कंटेंट क्या होता है। और इनके लिए एक बात जो मैं जरूर बोलना चाहूँगा, जब बिल्ली दूध पीती है तो आंख बंद कर लेती है और वो ये सोचती है कि उसे कोई नहीं देख रहा। ठीक ऐसे ही ये लोग जो बिना कुछ समझे किसी चीज़ के बारे में बोलना शुरू करते हैं अपने आप को समझदार दिखाने के लिए, और उनको लगता है कि उनकी नासमझी किसी को दिखाई नहीं दे रही। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाला हूँ Erased Anime Series के बारे में। टोटल इसके अंदर 12 एपिसोड हैं और हर एपिसोड करीबन करीबन 20 से 25 मिनट के करीब है। और ये सीरीज जो है वो कोई लव बेस्ड सीरीज नहीं है। इस सीरीज का जो जॉनर है मैं कह सकता हूँ कि वो ड्रामा है, मिस्ट्री और थ्रिलर है। और इस सीरीज को जो डायरेक्ट किया है मैं उसका <laughs> नाम भी नहीं ले सकता क्योंकि 5 डायरेक्टर हैं और उन, अगर मैंने उनके नाम लेने स्टार्ट किए, क्योंकि प्रोनाउंसिएशन इतनी हार्ड है उनके नाम की, अब 12 घंटे लग जाएंगे मुझे वीडियो बनाने बनाने में, तो ये चीज़ हम स्किप करते हैं। खैर ये सीरीज जो है वो बेस्ड है थ्रिलर और मिस्ट्री के ऊपर। अब ये चीज़ें जो हैं तो एक चीज़ मैं यहाँ पे क्लियर कर दूँ, मैं इसके अंदर कोई स्पॉइलर नहीं देने वाला हूँ क्योंकि आपका इंटरेस्ट ख़राब हो जाएगा। बट फिर भी एक छोटा सा हिंट मैं आपको देना चाहूँगा, अगर आप ये सीरीज़ बहुत एक्टिव होकर देखते हो तो आपको पता चल जाएगा कि इसमें मेन किलर कौन है। बस इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं बताने वाला, तो इसकी कहानी बताते हैं। Satoru नाम का एक उनतीस साल का लड़का जो पिज़्ज़ा डिलीवरी का काम करता है, एक दिन उसे पता चलता है कि उसके पास एक ऐसी पावर है कि वो भविष्य में देख सकता है। थोड़ा इसको क्लियर क्लियरिफाई करूं तो भविष्य में इतना ही कि वो सिर्फ अपना ही भविष्य देख सकता है, और वो भी तब देख सकता है कि उसके आसपास कोई घटना हो रही हो, कोई दुर्घटना होने वाली हो, कोई गलत काम होने वाला हो, तभी वो देख सकता है, और वो भी सिर्फ सिर्फ पाँच मिनट का। तो एक दिन घर में उसके कोई अनजान आदमी आता है, उसकी माँ जो है वो Satoru की माँ वहाँ पे अकेली होती है, और वो आदमी उसकी माँ को मार कर चला जाते हैं, मर्डर कर देते हैं। Satoru जब घर पे आता है तो एक ऐसा माहौल बनता है कि आसपास देखने वालों को लगता है कि Satoru ने ही अपनी माँ का मर्डर किया है। तो उसी वक्त पुलिस आ जाती है और ये पुलिस से भाग ही रहा होता है कि अचानक से ये पास्ट में चला जाता है, और पास्ट में भी 18 साल पहले चला जाता है जब वो 11 साल का बच्चा होता है। और जब उसकी आंखें खुलती है तो वो अपने आप को उस 11 साल के बच्चे में ही पाते हैं। उसका माइंड वही अट्ठाईस उनतीस साल का लड़के का होता है और वापस वो 11 साल का बच्चा बन गया होता है जो पांचवें पढ़ रहा होता है। अब Satoru के पास्ट में जाने का कारण यही होता है कि वो पता लगाता है कि जो किलर है ये वही है जिसने उसी के पास्ट में जो 18 साल पहले उसी के स्कूल में पढ़ने वाली तीन छोटी छोटी बच्चियों का मर्डर किया था। तो वो यही सोचता है कि अगर वो उन तीन बच्चियों को बचा लेता है तो शायद वो अपने भविष्य को बदल सके, अपनी माँ को वो बचा सके। अब इस एनिमे सीरीज में सबसे ज़्यादा जो फोकस दिया गया है वो दोस्ती के ऊपर फोकस दिया गया है कि दोस्तों को एक साथ रहना चाहिए। जब दोस्त एक साथ रहते हैं तो कुछ भी नहीं होता, सब चीज़ें जो मुश्किलें हैं वो सब आसानी से टल जाती हैं। तो मेन फोकस यहाँ पे दोस्ती पे दिया गया है। और लास्ट में जो Satoru एक बात भी बोलता है कि मैंने अपनी लाइफ में पैसे नहीं कमाए, जो मेरे पास कोई खजाना नहीं है, बट एक खजाना है मेरे पास, वो है मेरे दोस्त, जो उसके साथ हमेशा बुरे वक्त में खड़े हुए हैं। तो कहानी बस इतनी ही है कि Satoru पास्ट में जाकर अपनी माँ को बचाने की कोशिश करता है और बहुत सारे राज इसमें खुलते हैं। अब इतना ही मैं बता सकता हूँ, यही इतना ब्रीफ है इस स्टोरी का। आ, अगर मैंने इससे ज़्यादा कुछ बताने की अब कोशिश की तो समझ लो स्पॉइलर आ जाएंगे। तो बारह एपिसोड है, बहुत ज़्यादा ड्रामा है, बहुत ज़्यादा सस्पेंस है इस सीरीज़ के अंदर। तो मैं कहूँगा कि यार हाँ, एक वर्थ इट है, आप इसे देखें। मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई ये सीरीज़, इसकी स्टोरी मुझे बहुत ज़्यादा यूनिक लगी, एक अलग सी कुछ देखने को मिला। हाँ देखिए, जब हम लाइव एक्शन मूवी कोई देखते हैं उसमें ना बहुत सारी पाबंदियाँ होती हैं। अगर मैं बात करूं एनिमे सीरीज़ की, एनिमे मूवीज़ की, तो वहाँ पर वो पाबंदियाँ नहीं होती। वहाँ पर आप एक्सप्रेशन किसी भी तरीके से बहुत ज़बरदस्त तरीके से भी डेवलप कर सकते हो वहाँ, जो रियल एक्शन मूवी के अंदर नहीं हो सकते। कुछ चीज़ें हाँ एनिमे सीरीज़ पे रियल मूवीज़ बनती हैं, लेकिन मैं यही कहूँगा कि यार एनिमे सीरीज़ या एनिमे मूवी की जगह वो नहीं ले पाती। और अगर आप लोगों को एक्चुअल में एक कंटेंट देखना है कि वो होता क्या है, किस तरीके से कोई स्टोरी कैसे डेवलप होती है, तो एक बार ज़रूर एनिमे सीरीज़ को देखना। इरेज्ड ये सीरीज़ अगर आप देखोगे तो आप लोगों को पता चलेगा कि वर्क क्या होता है, काम क्या होता है। और ये जो सीरीज़ थी मैंने इसे जैपनीज़ लैंग्वेज में देखा था। हाँ, इंग्लिश लैंग्वेज में आपको मिल जाएगी, बट जैपनीज़ में इसलिए देखा क्योंकि मुझे इसकी रीजनल लैंग्वेज में देखना ही ज़्यादा पसंद है। और ऐसा नहीं है कि आ, मुझे जैपनीज़ आती है, नीचे सब टाइटल आ रहे थे तो मैंने उसे काम चला लिया। तो मेरी तरफ से इस सीरीज़ को मैं देना चाहूँगा 8.5 आउट ऑफ 10 स्टार। अगर किसी ने ये देख रखी है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताना कि आप लोगों की फेवरेट एनिमे सीरीज़ कौन-कौन सी और इसमें आपको सबसे ज़्यादा क्या पसंद है। खैर बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।